आज 18 सितंबर है और बीए सेकेंड ईयर का रिज़ल्ट आज आया है रेगुलर वालों का, और प्राइवेट वाले पूछ रहे हैं कि कब से आएगा, तो आपका भी जल्दी आ जाएगा। तो एक दिक्कत है जो सबसे ज़्यादा रिजल्ट में, ज़्यादा तो मैं नहीं बोलूँगा, लेकिन हाँ जो मैक्सिमम कमेंट्स आ रहे हैं वो इस बारे में भी आ रहे हैं, जिसके बारे में आपने थंबनेल पे देख ही लिया होगा, detain due to MC जो लिखा हुआ आ रहा है। देखो, इसकी वीडियो इस तरीके से भी इसलिए भी बनानी ज़रूरी थी क्योंकि जो नीचे रिमार्क आते हैं, जैसे आईसी आता है अगर इनकम्प्लीट होता है, डीईटी आता है detained होता है, और ए बी आता है एबसेंट होता है, यूएफएम आता है अनफेयर मीन्स होता है। अनफेयर मीन्स मतलब अगर कोई आ, नकल वगैरह पकड़ी जाती है या फिर कोई भी तरीका हो, जैसे आपके पास पर्ची वगैरह पकड़ी गई या फिर कोई गलत बिहेव होता है तो यूएफएम में उसे डाल देते हैं। detained होता है जब कुछ आपका पुराना कुछ पेंडिंग पड़ा हुआ हो, मान लो किसी में कभी एजुकेशन में बैक लगी थी आपकी और सेकंड ईयर के आपके जो है रिजल्ट आया है उसमें detained आता है क्योंकि पुराना रिजल्ट आपके पास इंक्लूड नहीं हुआ है, उसमें मर्ज नहीं हुआ है, update नहीं हुआ है, तब detained आता है। ए बी एबसेंट पता ही है, इनकम्प्लीट आपको पता ही है, detained आ रहा है इसमें, लेकिन ड्यू टू एम सी क्या चीज़ है तो इसमें थोड़ा सा डाउट हो जाता है, तो थोड़ा सा मैं यहाँ पर क्लियर करूँगा। देखो, सबसे ज़्यादा जो ये दिक्कत आएगी वो आएगी सीबीएसई वालों को या फिर अदर बोर्ड वालों को, यूपी से अलग, यूपी बोर्ड से अलग वालों को, ठीक है। कैसे आती है देखो, जब आपने, अगर आप यूपी बोर्ड से अलग होते हो और ccs University में आते हो तो आपको जो होता है एक माइग्रेशन सर्टिफिकेट होता है, जिसे अगर सीधी सी भाषा में अगर हम बोले तो छठी क्लास तक अगर आपने किसी कॉलेज में, स्कूल में पढ़ा हो तो टीसी मांगते हैं। अगर आप सातवीं क्लास में या फिर आठवीं क्लास में या नौवीं क्लास में किसी स्कूल में admission लेते हो, टीसी मतलब ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट, कि आपने एक कॉलेज, एक स्कूल छोड़ा है और दूसरे स्कूल में आ रहे हो तो टीसी। तो जैसे प्रिंसिपल का कॉलेज में जाके डीन हो जाता है, वैसे ही टीसी को यहाँ पे माइग्रेशन सर्टिफिकेट बोल देते हैं। मतलब वही होता है माइग्रेशन, मतलब एक जगह से दूसरी जगह पे मूव करना, कॉलेज चेंज करना, ठीक है। तो स्कूल से आप कॉलेज में जा रहे हो तो वहाँ पे माइग्रेशन सर्टिफिकेट चाहिए होगी अगर आप यूपी बोर्ड से अलग किसी बोर्ड से हो तो। पहली चीज़, अगर बारहवीं आपने सीबीएसई से करी है तो आपको फॉर्म में ज़रूर से माइग्रेशन सर्टिफिकेट का नंबर भरवाना पड़ेगा, ठीक है। तो ये चीज़ होती है। तो अगर आपने माइग्रेशन सर्टिफिकेट नहीं लगवाया था तो ड्यू टू एमसी आता है वहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है, डिटेन ड्यू टू एमसी लिखा हुआ आता है, तो माइग्रेशन सर्टिफिकेट ज़रूरी था। लेकिन अगर आप अब भी मुझे ये कहोगे कि सर हमने तो माइग्रेशन सर्टिफिकेट लगा दिया था फिर भी ये आ रहा है, तो भाई ऐसे अगर आ रहा है तो ये अपने आप update हो जाएगी मार्कशीट, तब आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। एक केस ये हो गया, ठीक है। अगर आपने माइग्रेशन सर्टिफिकेट जमा कर दिया है तो दिक्कत लेने की ज़रूरत नहीं है, अपने आप ये हो जाएगा। और एक जो केस होता है वो ये होता है, मान लो आप किसी university से दो कोर्स कर रहे हो, एक कोर्स आपने प्राइवेट कर लिया, एक रेगुलर में admission लिया है और उसका रिजल्ट आया है, तो तब भी ये आ जाता है दिक्कत, तो आपको फिर भी दिक्कत लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप सेम university से कर रहे हो तो तब अपने आप ये ऑटोमेटिक, अगर university में है आपकी जो माइग्रेशन सर्टिफिकेट तो अपने आप update हो जाएगा। लेकिन अगर आप यूपी बोर्ड से थे या फिर ccs University से, ccs University में ही हो तो आपको ज़रूरत नहीं पड़ने की इसकी, ठीक है। तो ये update थी। बाकी अगर फिर भी किसी को कोई सवाल हो, क्वेरी हो तो मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो।